ये बात तो आप सब लोग जानते हो कि एक अच्छी बॉडी बनाने के लिए एक अच्छी मात्रा में प्रोटीन की जरूरत होती है बॉडी को। आपने कहीं ना कहीं अपने आसपास या कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को देखा होगा जो कि कुछ ही महीने भर में अपनी अच्छी बॉडी बना लेते हैं और उसको मेंटेन रखते हैं लंबे समय तक। तो जो लोग एकदम से अपनी मसल्स को, बॉडी को उठा लेते हैं, उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण होता है प्रोटीन। वो जो डाइट लेते हैं उसमें प्रोटीन हाई लेवल का होता है, उस डाइट में प्रोटीन की मात्रा भरपूर होती है, उनके पूरे दिन की डाइट में भी प्रोटीन की मात्रा भरपूर होती है। और जो आप देखते हो कि कुछ लोग जिम करते हैं, दुबले पतले होते हैं और वो जल्दी बॉडी ग्रो नहीं कर पाते, तो इसके पीछे का कारण यही होता है कि उनकी प्रोटीन की मात्रा बहुत कम होती है उनकी डाइट में। और ये बात आपको माननी पड़ेगी कि जब भी प्रोटीन की बात आती है तो उसमें सबसे पहले दालों का नाम आता है, क्योंकि दालों से आप कितना भी प्रोटीन ले सकते हो। दाल एक ऐसी चीज़ है, किसी जंतु को मारकर प्रोटीन अगर आप लेते हो तो वो आपकी बुद्धि है, इसके बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा। बस कहना ही चाहता हूँ कि दाल से आप कितनी भी बड़ी मसल्स का साइज बढ़ा सकते हो, अच्छी बॉडी बना सकते हो। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि दाल हम बचपन से खाते आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारी बॉडी क्यों नहीं बनी, हमारी मसल्स क्यों नहीं बनी? जब मैंने इस चीज़ पर research की तो मुझे पता चला दो कारण थे दाल से बॉडी ना बनने के। सबसे पहला कारण था जब से हमने दाल को कुकर में पकाना शुरू किया। ये कुकर अंग्रेज़ों ने बनाया था ताकि इस कुकर को उन शक्तिशाली भारतीयों को दिया जा सके जो कि जेल में बंद है, ताकि वो शरीर से कमज़ोर हो जाएँ। कुकर में जब हम कोई चीज़ बनाते हैं, कोई भी सब्जी बनाते हैं, तो उसका पूरा न्यूट्रिशन कुकर चूस लेता है। प्रोटीन तो छोड़ो, उस दाल से एनर्जी भी नहीं मिलती। इसलिए पहला कारण ये कुकर था। दूसरा कारण, हम लोग सिर्फ एक ही तरह की दाल खाते हैं। बॉडी बनाने के लिए दाल खाने का तरीका होता है एक। देखो, एक नॉर्मल इंसान जो कि वर्कआउट नहीं करता, वो अगर ये करे तो कोई दिक्कत नहीं है, वो एक तरह की दाल खा सकता है, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आपको बॉडी बनानी है, आप वर्कआउट करते हो, तो आपको एक दो नियम फॉलो करने पड़ते हैं, आपको कुछ सीखना पड़ता है, तब जाकर आप सिर्फ दाल से बॉडी बना सकते हो। सबसे पहला पॉइंट आता है कब। वो कौन सा समय है जिसमें अगर आप दाल खाओगे तो आपकी बॉडी बनेगी? वो समय है सुबह का और दोपहर का। दूसरा पॉइंट है कैसे। देखो, दाल खाने के दो तरीके होते हैं। एक तो सुबह खाली पेट स्प्राउट के रूप में दाल को आप खा सकते हो, जैसे कि आप मूंग दाल लो, उसको भिगो लो रात को और सुबह खाली पेट खाओ बस। दूसरा तरीका है दोपहर को अगर आप दाल को मिक्स करके खाते हो, मतलब दो दालों को मिक्स करके खाते हो, तो आपकी प्रोटीन की मात्रा बढ़ेगी, फिर आपकी मसल्स अपने आप बड़ी होनी शुरू हो जाएगी। इसके पीछे का रीज़न ये है कि एक तरह की दाल बनाकर जब आप खाते हो तो आपको दाल खा दाल के जो अमीनो एसिड होते हैं वो पूरे नहीं मिलते, फिर आपको प्रोटीन नहीं मिलता और प्रोटीन नहीं मिलता तो मसल्स नहीं बनते। इसलिए जब आप मिक्स करके दाल को खाते हो तो अमीनो एसिड कंप्लीट हो जाते हैं और आपको पूरे का पूरा प्रोटीन दाल से मिलता है, दुगना प्रोटीन मिलता है। उसके बाद दाल को आपको हांडी या फिर पतीली में ही पकाना है, ये बात ध्यान रखना है, ताकि पूरे का पूरा न्यूट्रिशन आपको दाल का मिल सके। तीसरा पॉइंट आता है कितनी। देखो, जैसे कि मैंने आपको सुबह को बताया मूंग दाल की एक मुट्ठी, आपको करना क्या है, रात को एक मुट्ठी हरी मूंग दाल जो होती है सबूत, उसको भिगो देना है।
और साथ में आप चना भिगो सकते हो, बादाम भिगो सकते हो और आपको उस एक मुट्ठी को सुबह खा लेना है। कोई उसको उबालना नहीं है, कोई कुछ नहीं करना, उसको कच्ची को आपको खा लेना है। दूसरा तरीका है दोपहर को चावल के साथ आप कितनी भी दाल खा सकते हो। देखो आप वर्कआउट करते हो, जितना ज़्यादा प्रोटीन आपकी बॉडी में जाएगा उतनी ज़्यादा, उतना अच्छा आपकी मसल्स का साइज बढ़ेगा। हद से ज़्यादा भी नहीं जाना चाहिए, बस जितनी भूख आपके अंदर है दोपहर को आप कितनी भी दाल खाओ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वही पॉइंट नोटिस करना है जो मैंने आपको बताया है, अगर उनको फॉलो आप करोगे तभी आपको दाल से अच्छी मात्रा में जितना चाहे उतना प्रोटीन आप ले सकते हो। अब अगर एक चीज़ और उठती है, इसके अलावा एक सवाल और उठता है, जैसे कि मैंने आपको दो तरीके दाल के बताए, सुबह और दोपहर को कैसे कैसे करके खाना है। अगर आप इसको फॉलो करने लग जाओ, ठीक है, आप वर्कआउट करते हो और इसको फॉलो करने लग जाओ तो तब क्या क्या होगा। देखो आपकी आपकी बॉडी को प्रोटीन की अधिक मात्रा में ज़रूरत होती है जब आप वर्कआउट करने लग जाते हो। और एक छोटी ही चीज़ समझो आप, जब सुबह आप एक मुट्ठी दाल की खाओगे तो वहाँ से आपको 10 से 15 ग्राम प्रोटीन आपको वहाँ से मिल जाएगा। और दोपहर को जब आप रजकर दाल खाओगे, मतलब भरपूर दाल दोपहर को चावल के साथ जब आप मिक्स दाल खाओगे, वो हांडी में बनी हुई, तो सोचो आप कितना प्रोटीन आपको मिलेगा, कम से कम 30 ग्राम प्रोटीन आपको आराम से मिल जाएगा। तो ये टोटल आपका हुआ 50 से 60 ग्राम प्रोटीन। तो सोचो आपको 100 से 120 ग्राम प्रोटीन की जरूरत होती है, तो 50 ग्राम प्रोटीन तो आपका दाल ही पूरा कर रही है। तो सोचो कितना प्रोटीन, मतलब कितना ज़्यादा अहम रोल होता है दाल का मसल्स बनाने में, हमारी बॉडी बनाने में। शायद आपको ये बात नहीं पता थी, अगर पता थी तो आपको ये पॉइंट ज़रूर ऐड करने हैं जो मैंने आपको बताए कैसे कैसे खानी है। इनको अगर आप ऐड करते हो तो भाई ये सोच लो कि 50 से 60 ग्राम प्रोटीन आपका कहीं नहीं जा रहा, अलग से दाल से आपको 50 से 60 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। और सोचो आपकी मसल्स ग्रोथ में कितना ज़्यादा फ़र्क होगा, पहले से ज़्यादा आपकी मसल्स दो गुना ज़्यादा बढ़नी शुरू हो जाएगी अगर आपका वर्कआउट परफेक्ट है, ठीक है। तो इसलिए मैंने दाल पे अलग से वीडियो बनाई थी क्योंकि इसका बहुत बड़ा रोल होता है हमारी मसल्स को ग्रो करने में, हमारी बॉडी को ग्रो करने में। बाकी अगली वीडियो में एक अलग से मतलब शक्तिशाली फूड मैं research कर रहा हूँ इन पर, अगली वीडियो में और लेकर आऊँगा। बेल आइकन दबा लेना। अगली वीडियो किस पे चाहिए मुझे कमेंट कर देना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।